में भी शराब के ठेके खुले नजर आए। जहां देश में लॉकडाउन है वहां शराब के खुले ठेके सरकार के आदेशों की धज्जियां उड़ा रहे हैं। यहां आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि छोटा सा जो नीचे से जगह है वो खुली छोड़ी गई है, जो ये दिखाने के लिए काफी है कि किस तरीके से यहां से शराब जो है वो दी जा रही है जब पूरा देश लॉकडाउन है। कल रात बारह बजे के बाद से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यह भी कहा कि ये लॉकडाउन है, इसे आप कर्फ्यू ही समझिए, ये कर्फ्यू ही है, आप घरों से बाहर नहीं निकल सकते हैं। लेकिन लोगों को अभी भी इसकी गंभीरता समझ में नहीं आ रही है। आप यहाँ पर देखिए कि किस तरीके से एक छोटी सी खिड़की बनाई गई है, शटर के बीचों बीच अंदर एक व्यक्ति भी नजर आ रहा है। ये सिरसा की तस्वीरें हैं जो ये साफ कर रही हैं कि इस छोटी सी खिड़की के जरिए जो है शराब प्रोवाइड की जा रही है। ये वो तस्वीर है जो ये दिखाने के लिए काफी है कि चाहे कितने भी नियम कायदे कानून बना लिए जाएं, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो इन्हें मानने के लिए तैयार नहीं रहते। अगर ये दुकान खुली है तो जाहिर सी बात है कि कई लोगों को जानकारी भी होगी जो यहाँ पहुंच रहे होंगे। ऐसे में सबसे बड़ा सवाल, मनोहर सरकार में मैखाने आखिरकार कैसे खुले हुए हैं? पूरा देश लॉकडाउन है, हरियाणा से भी कई मामले पॉजिटिव सामने आ चुके हैं। हरियाणा में पहले ही कुछ जिलों में लॉकडाउन किया गया था, लेकिन उसके बावजूद आज आप ये तस्वीर देख सकते हैं। ये देखिए आप, शटर कैसे ही डाउन हुआ है, जैसे ही कैमरा ऑन हुआ शटर डाउन हो गया। ये सिरसा की तस्वीर है।
हरियाणा में भी लॉकडाउन घोषित कर दिया गया है। इसके बावजूद हरियाणा के सिरसा में शराब के ठेके खुले दिखाई दे रहे हैं। तो बिल्कुल आप तस्वीरें देखते हैं कि लालबत्ती चौक पर ये देसी शराब अंग्रेजी का ठेका है मिस्टर सतीश कुमार के नाम पर, और आप देखते हैं कि इसका आधा शटर खुला है। इसका मतलब कि कि ये शटर पूरा खुलेगा उसके बाद ही यहाँ से लोगों को शराब दी जाएगी। हालांकि सरकार ने साफ तौर पर निर्देश दिए हैं कि आज शराब के ठेके बंद रहेंगे, क्योंकि मोदी सरकार ने पूरे देश में ही लॉकडाउन घोषित कर दिया है। इसके बावजूद सिरसा में शराब के ठेके खुले दिखाई दे रहे हैं। वहीं बात करें एक दूसरे बाजार में भी शराब का ठेका, हालांकि उसका शटर तो बंद था, लेकिन चोर खिड़की से जो शराब का कारिंदा है शराब बेचने की कोशिश कर रहा था। जब जी मीडिया की टीम ने वहां उसको शटर का फुटेज लिया, उसकी दुकान का फुटेज लिया, तो उसने शटर का जो चोर खिड़की है उसको छुपा लिया। अब देखना होगा कि सिरसा प्रशासन इन शराब के ठेकेदारों पर किस प्रकार कार्रवाई करता है। विजय कुमार, जी मीडिया, सिरसा।
चलिए अब आपको अलग अलग तस्वीरें दिखाते हैं कि किस तरीके से धज्जियां उड़ाई जा रही हैं लॉकडाउन की। ये सिरसा की तस्वीरें जहां पर जैसे ही कैमरा ऑन दिखा तो शटर नीचे किया गया, लेकिन चोर खिड़की आप देख सकते हैं शटर में नजर आ रही है। और ये जो तस्वीरें हैं ये पानीपत की तस्वीरें हैं। पानीपत में भी आपको बता दें कि धज्जियां जो हैं वो उड़ाई जा रही हैं। क्या शराब ठेके एसेंशियल सर्विसेज में आते हैं? ये अपने आप में अब एक अहम सवाल है।
ये तस्वीरें आप देख सकते हैं, यहाँ पर आराम से शराब के ठेके खुले हुए हैं। जो लोग आ रहे हैं पुलिस उनसे जरूर सवाल जवाब कर रही है, लेकिन पुलिस के पीछे शराब के ठेके खुले हैं। अब यहाँ पर बड़ा सवाल जो है सरकारी नुमाइंदों से यही है कि आखिरकार ये शराब के ठेके कैसे खुले हुए हैं, क्योंकि जो एसेंशियल सर्विसेज की लिस्ट बताई गई थी उसमें कहीं भी इनका जिक्र तो नहीं था। लेकिन आप ये भी देखिए कि यहाँ पर ये बोर्ड जरूर लगाया गया, ये जरूर चस्पा किया गया कि आप एक मीटर की दूरी बनाइए, नहीं तो शराब नहीं मिलेगी। ये अपने आप में ना सिर्फ लॉकडाउन आप दुकानें खोल रहे हैं, आप ये कह रहे हैं कि शराब के ठेकों को बंद करने का कोई ऑर्डर नहीं है, और फिर आप ये डिसेंसी भी दिखा रहे हैं कि आप कहते हैं कि एक मीटर की दूरी पर रहिए नहीं तो शराब नहीं मिलेगी। ये तस्वीरें कुछ ये बयां कर रही हैं कि शायद से हरियाणा में पुलिस भी यही मानती है कि जो मैखाने हैं वो एसेंशियल सर्विसेज में आती हैं, क्योंकि जो तस्वीरें हमने आपको दिखाई रोहतक पे, वहां पर बाकायदा पुलिस की गाड़ी खड़ी है और बाकायदा वहां पुलिस के लोग भी नजर आ रहे हैं। और विजय जसूजा हमारे साथ मौजूद हैं, पानीपत से भी हमारे संवाददाता हमारे साथ मौजूद हैं। विजय से बात करेंगे जो सिरसा से हमारे साथ मौजूद हैं। विजय, आपने तस्वीरें भेजी हमारे दर्शकों तक, क्या सफाई पेश की जा रही है? क्या आपकी किसी सरकारी नुमाइंदे से बात हुई है? क्या वाकई में ही शराब के ठेके एसेंशियल सर्विसेज में आते हैं?
बिल्कुल बता दूं कि लॉकडाउन के दौरान ही आज सिरसा में शराब के ठेके खुले नजर आए। हालांकि जब हमने सिरसा के एस डी एम से बातचीत की कि शराब के ठेके खुले रहेंगे या नहीं, तो उन्होंने कहा कि सरकार की तरफ से नोटिफिकेशन जारी की गई है कि शराब के ठेके खुलेंगे। हालांकि वो उसके बाद हमने जब सिरसा के
सरकार की तरफ से, हम चाहेंगे कि आप इस बात को रिपीट करें, सरकार की तरफ से क्या निर्देश दिए गए हैं?
बिल्कुल सिरसा के एस डी एम ने यही कहा कि सरकार की ओर से नोटिफिकेशन जारी की गई है कि शराब के ठेके खुले रहेंगे।
खुले रहेंगे, आप ये कह रहे हैं कि ये नोटिफिकेशन जारी की गई है कि शराब के ठेके खुले रहेंगे, डी सी का ये कहना है।
वहीं जब हमने सिरसा
विजय बताइए।
जी बिल्कुल सिरसा के एस डी एम जयवीर यादव ने जब हमसे हमने उनसे पूछा कि शराब के ठेके खुले रहेंगे, क्या स्थिति रहेगी सिरसा में, तो उन्होंने कहा कि नोटिफिकेशन जारी की गई है सरकार की तरफ से, शराब के ठेके खुले रहेंगे। हालांकि जब हमने सिरसा के डी एस पी से बातचीत की गई तो उन्होंने यही कहा कि सरकार की तरफ से कल तक नोटिफिकेशन जारी की गई थी कि शराब के ठेके खुले रहेंगे। आज की क्या स्थिति है इस बारे में एक्साइज डिपार्टमेंट ही बता सकता है। तो साफ तौर पर कह सकते हैं कि शराब के ठेके खुले रहेंगे लॉकडाउन के दौरान या बंद रहेंगे, इस मामले को लेकर अधिकारी भी कंफ्यूज दिखाई दे रहे हैं। जी।
तो बड़ा बयान यहाँ पर एस डी एम जयवीर यादव का, जो हमारे संवाददाता ने जानकारी दी है। उन्होंने उनसे बात की है कि सरकार ने कहा है कि शराब के ठेके खुले रहेंगे। ये कई अहम सवाल खड़े करता है, क्योंकि हमने ऐसी भी तस्वीरें दिखाई हैं जहां पर किसी को सिलेंडर नहीं मिल रहा है, वो दर दर फोन कर रहे हैं कि उन्हें सिलेंडर मिल जाए तो वो घर में दो वक्त का खाना बना लें। कुछ और भी तस्वीरें आई हैं जहां पर लोगों को रोजमर्रा की चीजें नहीं मिल पा रही हैं, लेकिन शराब के ठेके एसेंशियल सर्विसेज में आ रहे हैं। और नोटिफिकेशन जिस तरीके से एस डी एम कह रहे हैं जयवीर यादव, हमारे साथ पानीपत से हमारे संवाददाता राकेश भयाना है। राकेश, पानीपत से भी ऐसी तस्वीरें सामने आई हैं, क्योंकि अगर सिरसा से ये बयान सामने आ रहा है तो पानीपत में आपकी क्या सरकारी नुमाइंदों से बात हुई है, क्या कुछ उनका कहना है?
अभी अभी प्रशासन मीटिंग ले रहा है तो शराब के ठेके बंद होंगे या नहीं होंगे ये तो मीटिंग के बाद ही पता चलेगा। लेकिन जब आज हम सुबह गए तो नेशनल हाईवे पे कई ठेके हैं और कॉलोनी ऑन the कई और दूसरे नेशनल हाईवे हैं, उन पर ठेके खुले हुए हैं। जब उनसे बातचीत हुई तो उन्होंने कहा हमें कोई आदेश जारी नहीं है, जबकि पूरा देश लॉकडाउन है। तो क्या डी टी सी का और ठेकेदार का जब हमारे पास ऑर्डर आएगा हम तब बंद करेंगे। जब एक ठेकेदार के पास जब मैं शॉर्ट करने गया तो बल्कि उन्होंने मेरा मोबाइल भी छीनने की कोशिश की। तो उनका स्पष्ट रूप से कहना सरकार के और डी टी सी के ऑर्डर नहीं है कि हम ठेके बंद करें।
सरकार और डी सी के ऑर्डर नहीं है कि ठेके बंद हो। बड़ा सवाल है, क्या आप शराब के ठेकों को कैसे एसेंशियल सर्विसेज में मान सकते हैं? आखिरकार शराब के ठेके बंद क्यों नहीं की गए किए गए हैं?